Welcome all the viewers. आप लोग सभी जानते हैं कि ये चैनल जिसका नाम Awareness of Legal Fraternities है, का प्रारंभ बिहार जुडिशियल एकेडमी में एज ए फैकल्टी मेंबर जो लेक्चर मेरे द्वारा दिया गया है, उसी को अपलोड कर प्रारंभ किया गया था, क्योंकि अनेकों न्यायिक पदाधिकारियों का अनुरोध हुआ था कि जो भी लेक्चर है उसको यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर दिया जाए, और उनके अनुरोध पर ही ये चैनल प्रारंभ किया गया था। लेकिन बहुत सारे लेक्चर्स जो एकेडमी में उपलब्ध हैं, उसको पुराने लेक्चर को अपलोड करने में परेशानी हो रही है, क्योंकि सभी लेक्चर मुझे अवेलेबल नहीं कराया गया और एकेडमी में ऐसी व्यवस्था नहीं है कि पर्टिकुलर किसी टॉपिक पर जो लेक्चर दिया गया है उस लेक्चर को अगर मांग किया जाए तो एकेडमी से तुरंत उपलब्ध करा दिया जाए। यद्यपि कि मेरे अनुरोध पर लैंड लॉ के ऊपर एक बड़ा लेक्चर है जो वर्चुअल जब ट्रेनिंग प्रोग्राम चल रहा था उस समय दिया गया था, जो दो घंटा चालीस मिनट का है। उस लेक्चर के बारे में बहुत सारी प्रतिक्रियाएं मुझे मिली है और मिल रही है, और बहुत से जुडिशियल ऑफिसर ने काफ़ी प्रशंसा किया है, खास करके वैसे जुडिशियल ऑफिसर जो बिहार से बाहर के थे, और उस लेक्चर को सुन करके बहुत सारे दीवानी मामले को, सिविल सूट्स को या अपील को उन्होंने फैसला किया और उन लोग काफ़ी संतुष्ट हैं और समय-समय पर उन लोग से संपर्क होता है, बातचीत होती है और प्रॉब्लम को शेयर करते हैं। तो इसी बैकग्राउंड में जब चैनल के सब्सक्राइबर और व्यूअर की संख्या बढ़ने लगी तो इसका far reaching consequences and impact मैंने देखा और महसूस किया। प्राथमिक तौर पर तो यह विधि व्यवसाय से जुड़े हुए अधिवक्ताओं और न्यायिक पदाधिकारियों तक ही सीमित रहने का उम्मीद था, लेकिन इसका लाभ सर्वसामान्य व्यक्ति को, सर्वसाधारण को, आम जनता को भी मिल रहा है। बहुत अवेयरनेस लोगों में आ रहा है और शिक्षा का जैसे ही प्रचार प्रसार बढ़ रहा है और लोग शिक्षित हो रहे हैं गांव देहात में भी, और मोबाइल सबके हाथ में है, एंड्रॉयड, और सभी यंगस्टर्स लोग ज़्यादातर तो सब खोज लेते हैं और सुनते हैं। तो बहुत से लोग लैंड पर तरह तरह का जो वीडियो अवेलेबल है वो सब यूट्यूब पर सर्च करते हैं या गूगल पर सर्च करते हैं। तो ऐसे बहुत सारे सर्चर हैं जिनका मेरे पास या तो रिटर्न में रिक्वेस्ट आता है या कमेंट आता है या लाइक आता है, तो उससे अंदाज़ा लगता है। और उसमें से कुछ ऐसे लोग भी हैं जो रिक्वेस्ट करते रहे हैं कि आप लैंड लॉ के ऊपर कंप्लीट एक Lecture Series का वीडियो अपलोड कर दें, ताकि सर्वसाधारण को, अधिवक्ताओं को या न्यायिक पदाधिकारियों को तथा रेवेन्यू से संबंधित जितने भी पदाधिकारी हैं उनको सही और सटीक जानकारी हो सके, ताकि आम जनता को भी न्याय मिल सके। मैं इस बात के लिए शुरू से तैयार था, लेकिन समयाभाव के कारण मैं अलग से कोई Lecture Series तैयार नहीं कर सका था। बाद में मुझे कुछ न्यायिक पदाधिकारियों का भी पर्सनल रिक्वेस्ट आया, और जैसा कि मैंने पिछले लेक्चर में कहा है कि a general law lecture series on complete land law पर होगा, और इंट्रोडक्टरी लेक्चर मैंने पहले दिया था जो माना जाएगा कि लेक्चर नंबर वन है, आज का लेक्चर नंबर टू है, उसी कड़ी में आगे उसी को आधार मान करके आज हम आप लोग को बताना चाह रहे हैं कि ये क्रमशः लेक्चर चलेगा। या तो इस सब्जेक्ट पर एकेडमी में लेक्चर देने का मौका मिलेगा तो भी इसी कड़ी में वो जुटेगा, या उसके अतिरिक्त आप लोगों के सुविधा के लिए और आप लोग के फरमाइश पर और बहुतों की जिज्ञासा को शांत करने के लिए ये सतत ये सीरीज चलेगा जब तक कि पूर्ण विषय को समाप्त नहीं किया जाता। मैंने पिछले लेक्चर में, इंट्रोडक्टरी लेक्चर में ये बताया था कि एक रेवेन्यू पदाधिकारी जो डीसीएलआर रैंक के हैं, उन्होंने कई प्रश्न मेरे सामने रखा था और उसका आंसर जानना चाहते हैं, और सभी प्रश्न काफ़ी इम्पोर्टेंट है और वो काफ़ी सभी लोगों के लिए सहूलियत प्रदान करने वाला होगा अगर उसकी सही जानकारी होगी। जहाँ तक मेरा अपना अनुभव है एज ए विधि व्यवसाय में रहने के कारण, क्योंकि मेरा लीगल प्रैक्टिस लगभग तिरपन साल का हो गया है, जिसमें मैंने लगभग 20 वर्ष निम्न न्यायालय, यानी कि निम्न न्यायालय में जो रेवेन्यू कोर्ट्स होते हैं, रेवेन्यू कोर्ट्स और जिला स्तर पर जितने कोर्ट्स होते हैं उसमें मैंने प्रैक्टिस किया और उसके बाद हाई कोर्ट में प्रैक्टिस कर रहे हैं। Total length of practice 53 years का है। तो इसलिए मुझे रेवेन्यू कोर्ट्स में CO, DCLR, additional collector, collector, commissioner, board of revenue, Bihar land tribunal, सभी न्यायालयों में काम करने का अनुभव प्राप्त है और उस अनुभव का लाभ और लोगों को मिले, इसलिए मैं कुछ लॉ बुक भी लिख रहा हूँ, वो बाद में आएगा, लेकिन Lecture Series पहले आ रहा है ताकि लोगों में अवेयरनेस हुए। ये लैंड लॉ जो है थोड़ा जटिल भी है और ख़ास करके बराबर ये सब प्रश्न आता है मेरे सामने, जो केसेस आते हैं उसमें एक ही तरह का प्रॉब्लम बार-बार आता है। इससे मुझे पता चलता है कि क्लैरिटी ऑफिसर्स में नहीं है, या तो उनको प्रॉपर रेवेन्यू ऑफिसर्स को प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं दिया जाता है, या उनका बैकग्राउंड एजुकेशनल नहीं है प्रॉपर, या उनको टाइम की कमी है और उनको प्रॉपर असिस्टेंस नहीं मिलता है और उनको पढ़ने का मौका नहीं मिलता है, या कुछ जटिल वैधानिक प्रावधान है जिसको पढ़ के वो नहीं समझते हैं। कारण जो भी हो, मैं उस पर कमेंट करना नहीं चाहता हूं, लेकिन ये अहम मुद्दा है। बहुत सारे गलत आदेश पारित हो रहे हैं। हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देश के बावजूद भी उसी बिंदु पर लगातार गलत आदेश रेवेन्यू न्यायालय द्वारा पारित किया जा रहा है, जिसको हम लोग हाई कोर्ट में रिट जुडिक्शन में या अदर जुडिक्शन में सेट असाइड कराते रहे हैं, या बीएलटी में उसको सेट असाइड कराते रहे, उसके पहले बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में कराते रहे। मुझे आज तक कॉम्पिटेंट, जो कि सभी रेवेन्यू लॉ के बारे में अप टू डेट हो, एक भी रेवेन्यू पदाधिकारी से वास्ता नहीं हुआ। जो आदेश देखते हैं उससे पता चलता है कि उन लोगों का लीगल जो अप्रोच है, जिसको बोलते हैं लीगल लिटरेचर साइट जो है, वो कितना कमज़ोर है। लेकिन अभी जो हमारे पास प्रश्न रखने वाले जो एक रेवेन्यू अफसर हैं, वो उनका इसलिए हम सम्मान करते हैं कि उन्होंने बहुत कड़ा प्रश्न दिया है, जिसको कह सकते हैं वर्निंग, वर्निंग क्वेश्चंस है, जो आज चैलेंज बना हुआ है। क्यों चैलेंज बना हुआ है कि अभी आम जनता परेशान है। क्यों परेशान है कि हर जगह अगर किसी का भू अर्जन में भूमि अर्जित हो जाता है तो उसको क्षतिपूर्ति दावा के लिए पदाधिकारी के यहाँ जाना होता है। तो पुराने खतियान के आधार पर उनको कह दिया जाता है कि आप अपना भूमि का रैयती घोषणा करवा के सक्षम पदाधिकारी से लाएं। गैर मजरूआ आम लिखा हुआ है, गैर मजरूआ खास लिखा हुआ है, गैर मजरूआ मालिक लिखा हुआ है, सिर लैंड लिखा हुआ है, कामत लिखा हुआ है, खुदकास्त या जीरात लिखा हुआ है, या कैसरे हिंद लिखा हुआ है, या ये खास महाल का है, तरह तरह का, या बकास्त जमीन है। अगर पुराने सर्वे रिकॉर्ड में इस तरह का एंट्री है तो उनको कंपनसेशन नहीं मिलता है और उनको न्यायालय के चक्कर में पड़ना पड़ता है। और कई बार देखा गया, वैसा मैं कई केस मैंने कंडक्ट किया है हाई कोर्ट में और वहाँ से आदेश करवाया है कि रेवेन्यू पदाधिकारी भी इसको नहीं समझते हैं और सरकार के द्वारा कुछ दिशा निर्देश जो दिया गया है संकल्प पत्र के द्वारा, उससे भी पता चलता है कि वो संकल्प पत्र जो है विधि के अनुकूल पूर्णतः नहीं है, उसमें भी कुछ त्रुटि है। उससे भी निम्न न्यायालय जो रेवेन्यू न्यायालय है उसमें काम करने वाले पदाधिकारी भी भ्रमित हो जाते हैं। उसका दूसरा इम्पैक्ट क्या पड़ता है, अब बकास्त भूमि के बारे में ब्लैंकेट चिट्ठी निबंधन विभाग को चला गया है संबंधित सरकारी विभाग से कि जो बकास्त भूमि है उसका निबंधन रोक दिया जाए। उससे भी परेशानी लोगों को हो रही है, मुआवजा मिलने में भी परेशानी हो रही है। अगर कैडेस्ट्रल सर्वे में कोई एंट्री है और वो एंट्री चेंज होकर के रेवेन्यू सर्वे में दूसरा एंट्री हो गया और उसमें कोई गलती हो गई तो उसके चलते भी सिविल कोर्ट में बहुत सारा डिस्प्यूट हो रहा है। और आज के तारीख में भूमि का कीमत बढ़ गया है और लोगों में लोभ लालच भी बढ़ गया है, इसलिए कुछ रॉन्ग एंट्री का फायदा लेके बहुत तरह तरह का नया मुकदमा भी सिविल कोर्ट में आ रहा है। ये सबको देखते हुए आज के तारीख में बर्निंग सिचुएशन समाज में है कि लैंड लॉ को स्ट्रीमलाइन कैसे किया जाए और सही जानकारी दिया जाए। अगर कोई भी व्यूअर या जुडिशियल ऑफिसर या कोई भी अधिवक्ता या कोई भी रेवेन्यू पदाधिकारी इस Lecture Series को सुनेंगे तो हर बिंदुओं पर उनका भ्रम दूर हो जाएगा और कोई भी शंका समाधान, शंका होगी तो उसका समाधान सुनने के बाद हो जाएगा। मेरा यह प्रयास रहेगा कि इस Lecture Series में संबंधित जो दिशा निर्देश है उच्च न्यायालय या उच्चतम न्यायालय का या अन्य न्यायालय का जो रेलिवेंट है और इम्पोर्टेंट है उसके बारे में भी इस Lecture Series में बता दें। तो सर्वप्रथम आज हम यहाँ से शुरू करेंगे कि ये जो आज का दूसरा लेक्चर है ये भी एक इंट्रोडक्टरी का सेकंड पार्ट है और थोड़ा बैकग्राउंड इसके बारे में, लैंड लॉ के बारे में आज बता देना चाहते हैं, क्योंकि हिस्ट्री ऑफ लैंड बगैर जाने हुए, लैंड लॉ का हिस्ट्री जब तक आप नहीं जानिएगा तो आज का जो प्रेजेंट प्रोसीजर और प्रोविजंस बना हुआ है उसको समझने में डिफिकल्टी होगी। तो इसलिए थोड़ा सा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड हम बताएंगे। और हिस्टोरिकल बैकग्राउंड बताने के पहले मैं आज वो सभी प्रश्न जो मुझसे एक बहुत सजग और बहुत जानकार रेवेन्यू पदाधिकारी जो डीसीएलआर रैंक के हैं उन्होंने मुझसे पूछा है और मैंने उसका संकलन कर लिया है। आज मैं वो प्रश्न पहले आप लोग के सामने रखता हूं ताकि ये प्रश्न किसी भी प्रकार से न्यायिक प्रक्रिया में आपके सामने आए या विधि व्यवसाय से जुड़े हुए अधिवक्ताओं के सामने आए या रेवेन्यू पदाधिकारी के सामने आए तो उसका सही समाधान कर सके। तो इंट्रोडक्टरी लेक्चर पार्ट टू में आज मैं सबसे पहले वो प्रश्न रखूंगा और वो प्रश्न क्या है मैं एक एक कर आपके सामने पढ़ता हूं। पहला प्रश्न है, बकास्त मालिक जमीन की वर्तमान स्थिति बिहार टेनेंसी एक्ट अठारह के सेक्शन 21 ए में क्या है। दूसरा है कि बिहार बकास्त लैंड डिस्प्यूट रिजोल्यूशन एक्ट उन्नीस सौ सैंतालीस और बिहार लैंड रिफॉर्म्स एक्ट उन्नीस सौ पचास की धारा पाँच और सात के संदर्भ में बकास्त भूमि की आज की स्थिति क्या है, उसको क्या मानना चाहिए, क्या उसका स्वामित्व सरकार के पास चला गया या भूतपूर्व जमींदार का ही रह गया, या उसमें किसी रैयत का कोई अधिकार है या नहीं है, क्या उसका लगान पहले से दिया जा रहा है या आज तक लगान नहीं दिया गया है, तो कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाएगी और कौन से पदाधिकारी होंगे। ये पहले प्रश्न में कई प्रश्न समाहित है, उसको फिर डिटेल में हम अगले लेक्चर में बताएंगे। दूसरा प्रश्न जो उनका है, जो बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है और सब ग्लेरिंग क्वेश्चंस है जो पूछा गया हमसे, बिहार में जमींदारी उन्मूलन के उपरांत फील्ड बुझारत की कार्रवाई की गई थी और सभी सभी कामिल लगान भूमि के लगान निर्धारण की गई थी और जमाबंदी कायम थी। यह कार्रवाई वर्ष 1955 से प्रारंभ होकर वर्ष 1960-61 तक लगभग चली थी, परंतु इसका कागजात जिला अंचल स्तर पर उपलब्ध नहीं है। तो क्या इसका ओनस रैयत पर कागजात उपलब्ध करवाने की होगी? पंजी दो में भी कुछ अंकित नहीं है। ये प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रखता है आज के संदर्भ में और बहुत छोटा और इसका जवाब बहुत सटीक है। सबों के व्यूअर के लिए, जानकारी के लिए आज इस प्रश्न का मैं अभी उत्तर दे देना चाहता हूं।
जब जमींदार की जमींदारी चली गई, कब गई, कैसे गई, अभी नेक्स्ट लेक्चर में उसके बारे में और डिटेल में बताएँगे। अभी मान के चलिए इनके प्रश्न के संदर्भ में कि जो जमींदारी उन्मूलन के द्वारा, यानी कि कोई वैधानिक प्रक्रिया हुई जिससे जमींदारों की जमींदारी चली गई, तो जमींदारी उन्मूलन अधिनियम बनाया गया था और उसी अधिनियम के आधार पर उनका अधिकार जमींदारों का चला गया। तो उसके बाद जमींदार जब नहीं रहे तो जमींदार के जगह पर विभिन्न राज्य सरकारें, हम लोग अपने राज्य की बात करें तो यहाँ पर बिहार राज्य हो गया। और बिहार राज्य की जो सरकार थी वो सभी जमींदारों का जो अधिकार था बिहार राज्य को प्राप्त हो गया। वो संबंधित जमींदारी उन्मूलन एक्ट, जैसे हमारे यहाँ जो जमींदारी का उन्मूलन हुआ उसके पीछे भी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है, और हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में एक चीज है कि act Bihar land reforms act 1950 है, जिसके द्वारा कि जमींदारी उन्मूलन हुआ, लेकिन उसके पहले 1947 से प्रक्रिया चली थी और भी बड़ा इंटरेस्टिंग है और हर बिहार वासियों को इसके बारे में जानना चाहिए। मैंने कई बार इसका <clears throat> जिक्र अपने लेक्चर में एकेडमी में किया है और संजोगवश जब इलाहाबाद हाईकोर्ट से justice PC Verma Patna high court transfer होके आए थे और फर्स्ट डे उनके यहाँ जब सिविल मैटर्स सेकेंड अपील का लिस्टिंग हुआ था और एक अपील में दो सीनियर एडवोकेट्स अपीयर कर रहे थे, उसमें कुछ इस तरह का प्रश्न आया जिसका कि उत्तर संबंधित अधिवक्ताओं द्वारा सटीक नहीं दिया जा रहा था और मेरा नेक्स्ट केस या उसके दो तीन केस के बाद केस था, तो मैंने बीच में परमिशन लेके इंटरवीन करके क्लैरिफाई किया था कि एक्चुअली बिहार में 1947 में ही जमींदारी का अबोलिशन हुआ था और उसके बारे में डिटेल में बताया गया था। बाद में वो एक्ट 1948 में रिपील्ड हो गया। रिपील्ड क्यों हो गया कि जब 1947 में Bihar is the first state who pass Zamindari abolition act, तो पहला राज्य है बिहार जो जमींदारी अबॉलिशन एक्ट को पास किया था 1947। तो आप सभी जानते हैं कि बिहार में दरभंगा महाराजा की उनको पदवी थी, उस सबसे बड़े जमींदार थे, तो उन्होंने उस एक्ट को चैलेंज किया कि ये एक्ट गलत है, अल्ट्रा वायरस है। टाइटल सूट फाइल किया उन्होंने सब जज कोर्ट दरभंगा में, और वो टाइटल सूट इस बात के लिए फाइल किया कि ये एबॉलिशन ऑफ जमींदारी एक्ट 1947 को अल्ट्रा वायरस डिक्लेयर कर दिया। तब क्वेश्चन होता है, अल्ट्रा वायरस डिक्लेयर तब होता है जब कोई स्टैच्यूट के अगेंस्ट में हो। तो 1947 में तो आज़ादी पूर्णतः मिली नहीं थी, जो कि मैंने अपने लेक्चर में इंडिया एंड इंडिपेंडेंस डे में बताया है, वो भी आप लोग सुनिएगा कि कब आज़ादी सही में मिले थी। हम लोग जो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ादी मनाते हैं वो टेक्निकली सही नहीं है, लॉजिकली जो बनाते आ रहे हैं ट्रेडिशनली या it has become now a custom तो मनाते रहिए, लेकिन उसका लीगल एस्पेक्ट हमने बताया था, बहुत डिटेल में बताया था, वो भी जो लोग नहीं सुने हैं उस लेक्चर को जरूर सुनेंगे, उससे भी क्लैरिटी होगी। तो उस समय कॉन्स्टिट्यूशन भी नहीं बना था और हमारे पास जो ब्रिटिशर्स लोग एडमिनिस्ट्रेशन का काम कर रहे थे इंडिया में रह करके, दे वर रूलिंग इंडिया, उसके लिए उन्होंने बनाया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट। कई बार अमेंडमेंट हो गए, लास्ट में 1935 एक्ट था। तो 1935 एक्ट का बहुत सारा आर्टिकल इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में है, जो कॉन्स्टिट्यूशन के विद्यार्थी रहे वो जानते हैं। तो हमारा संविधान जो है खिचड़ी है, बहुत मुल्कों का संविधान है उसमें, लेकिन उसका बैकबोन कहिए या स्पाइन कहिए वो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के प्रावधान के अनुसार ही राजा ने चैलेंज किया था उस एक्ट के वायरस को कि ultra vires of the provisions of erstwhile Government of India Act 1935। जब ये सूट फाइल हुआ तो गवर्नमेंट में थोड़ा मरमरिंग होने लगा कि क्या हो गया, तो पर्पस ही फेल कर जाएगा। तो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने इसका सुओमोटो कॉग्निजेंस लिया। ये पहला और आखिरी केस है पटना हाई कोर्ट के हिस्ट्री में जिसमें the then chief justice of Patna high court ने सुओमोटो कॉग्निजेंस लिया और सेक्शन 24 सीपीसी का पावर एक्सरसाइज करके उस सूट को सब जज एक दरभंगा से ट्रांसफर करके रिकॉल करके अपने यहाँ हाई कोर्ट में मंगवा लिया। जब हाई कोर्ट में मंगवा लिया तो कॉपी उसकी सर्व हुई एडवोकेट जनरल पर, एडवोकेट जनरल और गवर्नमेंट ऑफिसर्स और मिनिस्टर्स के बीच में डिस्कशन हुआ। तो इन लोगों ने पाया कि ये एक्ट जो है वो टिकेगा नहीं, ये एक्ट में बहुत सारा लूप होल्स है। लूप होल्स क्या था? लूप होल्स यह था कि जमींदारों को जमीन का मालिक बनाया गया था। कहा जाता था जमींदारी पीरियड में, क्यों वो कैसे बना वो थोड़ा सा अगले लेक्चर में जो लैंड हिस्ट्री बताएंगे उसमें डिटेल में बताएंगे तो समझ में आएगा। अभी सिर्फ पासिंग रेफरेंस के लिए जान लीजिए कि every inch of land within the ambit of a zamindari belongs to the zamindar. जो टीलर ऑफ the soil होता था, जो जमीन जोतता था, कल्टीवेटर, फार्मर जो भी कहिए, उसको कोई जमीन में अधिकार नहीं था, उस सब जोतता था और लैंडलॉर्ड के मर्जी पर जोतता था। They were called tenants at will. वो लोग टेनेंट थे लेकिन अभी जोत रहा है कल भगा देंगे।
और मनमानी ढंग से उससे लिया जाता था। टैक्स के रूप में अनाज या रुपया लिया जाता था। जो अनाज लिया जाता था उसको बोलते थे भावली लैंड, और जिसमें टैक्स के रूप में लिया जाता था पैसा रुपया उसको बोला जाता था नकदी। दो तरह का उस समय होता था जमींदारी के समय में, भौली और नकदी। बाद में उसके बारे में बहुत सा कानून बना, भौली में फिर कब नकदी कन्वर्ट हुआ, वो सब कानून कैसे बना उसके बारे में भी विस्तृत चर्चा करेंगे हम। तो भौली और नकदी के समय जमींदार लोग बहुत सारा अत्याचार भी करते थे, लेकिन रैयत को कोई राइट नहीं था उस जमाने में। और जमींदार लोग प्रिविलेज क्लास होते थे। They were loyal to British empire. Britishers जो रूलर के रूप में यहाँ थे उनके लॉयल थे, उनके एजेंट भी आप कह सकते हैं। <clears throat> तो वो लोग रेवेन्यू जो कलेक्ट करते थे उसका मेजर पोर्शन रेवेन्यू का वो ब्रिटिशर्स माने यानी कि ब्रिटिश एम्पायर्स अंग्रेज सरकार को देते थे। उसका परसेंटेज था उन लोग का ग्यारह परसेंट अपने रखते थे और 89 परसेंट रेवेन्यू का वो देते थे अंग्रेज को। उसके पहले जब ईस्ट इंडिया कंपनी रूल करती थी तो वो और ज़्यादा लेती थी। इन लोग को 9.9 परसेंट ही मिलता था जमींदार को, उसको बढ़ाया गया। बाद में वो जब परमानेंट सेटलमेंट का स्कीम आया लॉर्ड कॉर्नवालिस, उसके समय में, उसके बारे में और डिटेल में चर्चा करेंगे। तो ये एक्ट में कुछ नहीं प्रावधान था कि जो जमींदार की जमींदारी ले ली गई, राइट को खत्म कर दिया, वो एक्ट एक ही लाइन का था ही, एक या दो लाइन उसमें था। एक सेक्शन जो होता है एक्सटेंट एंड जिसमें रहता है कि नाम क्या है, एक्सटेंट क्या है, और दूसरा में प्रोविजन था, तीसरा में रिपील एंड सेविंग का जो सेक्शन होता है, वो तीन सेक्शन का ही एक्ट था। तो उसमें जमींदार को कोई कंपनसेशन वगैरह देने का कोई प्रावधान नहीं था। तो इसलिए यहाँ सोचा गया कि हाईकोर्ट में तो मामला स्टेट के तरफ से टिकेगा नहीं, स्टेट इस एक्ट को डिफेंड नहीं कर सकता है। तो आपस में विचार विमर्श के बाद एडवोकेट जनरल और लॉ डिपार्टमेंट और गवर्नमेंट रेवेन्यू डिपार्टमेंट के सभी पदाधिकारी मिल करके और जो दिशा निर्देश सरकार की ओर से दिया गया उसके आधार पर दो तीन महीना या चार महीना के बाद सरकार ने एक दूसरा एक्ट पास किया। उसका नाम है एबोलिशन ऑफ जमींदारी रिपील एक्ट 1948। वो भी आधा लाइन का एक एक्ट है। उसमें लिखा हुआ है कि the abolition of Zamindari Act 1947 is hereby repealed, यानी कि वो एक्ट को समाप्त किया जाता है। और एक्ट पास हो गया 1948 में। जब 1948 में एक्ट पास हो गया तब हाई कोर्ट ने इसको सुमोटो कॉग्निजेंस लिया या एडवोकेट जनरल ने इसको प्लेस किया हाई कोर्ट के सामने। तो हाई कोर्ट जजेस ने कहा, चीफ जस्टिस और उनके साथ जो भी बेंच में थे, कहा कि ये तो आपका suit has now become infructuous because the suit was filed with an intention and with a relief to declare the act as ultra vires. So it has already been removed. Now there is no act in existence after passing of the repeal act. यानी कि जब कानून, पुराना कानून सैतालीस वाला जिससे जमींदारी लिया गया, वो कानून ही निरस्त कर दिया गया उन्नीस सौ अड़तालीस के एक्ट से, तो अब आपका सूट इनफ्रक्चुअस हुआ, अब सूट चलने लायक नहीं रहा। तो कोर्ट ने होल्ड कर दिया, now the suit has become infructuous and due to become infructuous it is dismiss. Dismiss as infructuous suit समाप्त हो गया। तब हुआ क्या कि बिहार लेजिस्लेचर ने सोचा कि अब तो जमींदारी उन्मूलन के लिए और अदर स्टेट्स में भी कानून बन रहे थे, तब तक कॉन्स्टिट्यूशन भी आ गया, कॉन्स्टिट्यूशन लागू हो गया। लागू होने के बाद 1950 में बिहार लेजिस्लेचर ने पास किया बिहार लैंड रिफॉर्म्स एक्ट 1950। तो 50 के एक्ट में सारा प्रावधान किया गया और उसके तीन साल के बाद उसका रूल्स बना, बिहार लैंड रिफॉर्म्स रूल्स। जब कोई एक्ट बनता है तो उसको कैसे कार्यान्वित किया जाएगा, उसके प्रावधानों को, और किनको किनको शक्ति प्रदान की जाएगी, कौन सक्षम पदाधिकारी किस कार्य के लिए होंगे, इसके लिए रूल्स में प्रावधान बनाया जाता है, जिसको अधिनियम कहते हैं। अधिनियम एक्ट कहते हैं और उसको नियम कहते हैं या नियमावली भी कह सकते हैं। तो रूल बना बाद में। तो जैसे ही एक्ट बना तो फिर दरभंगा महाराज ने हाई कोर्ट में रिट फाइल कर दिया और रिट में फिर 1950 एक्ट को चैलेंज कर दिया और रिट को चैलेंज कर दिया कि इस एक्ट को भी अल्ट्रा वायरस डिक्लेयर किया जाए, अल्ट्रा वायरस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। तो 226 आर्टिकल और 227 में रिट फाइल हुआ था और रिट फाइल हुआ, कॉपी सर्व हुई एडवोकेट जनरल पर, फिर मैटर ऑफ कंसर्न हुआ, दोनों तरफ से काफी कंटेस्ट हुआ मैटर। और कंटेस्ट के बाद पटना हाई कोर्ट ने वो रिपोर्टेड केस है A I R nineteen fifty one Patna में, वो अल्ट्रा वायरस डिक्लेयर कर दिया बिहार लैंड फॉर 1950 को। जब वो अल्ट्रा वायरस डिक्लेयर हो गया, यानी कि कानून निरस्त हो गया हाईकोर्ट के द्वारा, तो बिहार सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में अपील किया। जब सुप्रीम कोर्ट में अपील किया तो उसका नोटिस वहां के अटॉर्नी जनरल को मिला और अटॉर्नी जनरल के द्वारा केंद्र सरकार को मिला और केंद्र सरकार के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू उस समय थे। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने देखा ही तो ये पहला सूट आ गया और सभी राज्य का आ जाएगा। तो सरकार के पास तो कुछ आमदनी का ज़रिया नहीं है तो सरकार चलेगी कैसे? रेवेन्यू कहाँ से आएगा? मेजर रेवेन्यू तो एग्रीकल्चर से ही आता था सरकार के पास उस जमाने में। हम लोग जब गुलाम रहे तो गुलामी के कालखंड में यहाँ का जितना भी वैभव था रिसोर्सेज था, जो कॉटेज इंडस्ट्रीज़ था, सबको अंग्रेज़ों ने लूट लिया सब धीरे धीरे करके। 200 साल ईस्ट इंडिया कंपनी और लगभग 200 साल अंग्रेज़, ब्रिटिश रूल, रूलर्स ब्रिटिशर्स ने लिया। मिला जुला के चार साल में सारा समाप्त कर दिया। सोने की चिड़िया सिर्फ़ चिड़िया रह गई और वही मरियल चिड़िया बन गई। तो था नहीं तो बहुत केंद्र सरकार के सामने प्रॉब्लम खड़ा हो गया। तो लीगल एक्सपर्ट्स लोग आपस में डिस्कशन किए। सेंट्रल गवर्नमेंट के लेवल पर अटॉर्नी जनरल वगैरह उस जमाने में जो भी थे तो उन लोगों ने निश्चय किया कि ये कानून को बचाने के लिए right to property act right to property जो फंडामेंटल राइट है कॉन्स्टिट्यूशन में, उसमें और अदर प्रोविज़न में जहाँ पर कि एक्ट में अमेंडमेंट करने का और सेव करने का प्रोविज़न है, कुछ अमेंडमेंट करके ही बचाया जा सकता है। तो आनंद फानन में Pandit Nehru as a parliamentarian MP उन्होंने एक बिल इंट्रोड्यूस किया। और वो बिल इंट्रोड्यूस किया कि संविधान में दो धाराओं में आ, आ, संशोधन किया जाए अमेंडमेंट किया जाए। और वो बिल चूँकि मेजोरिटी में कांग्रेस की सरकार थी तो वो बिल तुरंत पास हो गया। वो बिल पास होने के बाद सुप्रीम कोर्ट में केंद्र सरकार ने अपना पक्ष रखा और जो काउंटर एफिडेविट दिया उस पक्ष के बाद बिहार लैंड रिफॉर्म्स एक्ट 1950 पूरा स्क्रैप होने से, यानी पूरा एक्ट समाप्त होने से बच गया। दो प्रावधान जो उसमें था, सेक्शन सिक्स और सेक्शन सेवन या सेक्शन सेवन और सेक्शन एट, दो ही सेक्शन को आ, सुप्रीम कोर्ट ने अल्ट्रा वायरस डिक्लेयर कर दिया। अल्ट्रा वायरस डिक्लेयर कर दिया। वो सब प्रोविज़न क्या था जिसमें कि जमींदार के पर्सनल प्रॉपर्टी के बारे में कुछ नहीं कहा गया था या उससे जमींदार को नुकसान होता था, जैसे जमींदार का अपना घर है, बाग बगीचा है, तालाब है, मंदिर है, उसका कचहरी है, उसका अपना गोला है, सिनेमा है, फैक्ट्री है, बहुत सारे बड़े बड़े जमींदार थे, उन लोग के पास ये सब उस जमाने में उन्हीं लोग के पास वैभव था, तो बिज़नेस और अदर एक्टिविटीज़ वो लोग करते थे। तो उसके बारे में प्रॉपर प्रावधान नहीं रहने के बाद कारण उसको सुप्रीम कोर्ट ने स्टक डाउन कर दिया। जब स्टक डाउन कर दिया तब उसके बाद फिर मैटर आया बिहार सरकार के पास। तो बिहार सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के आलोक में फिर एक अमेंडमेंट किया लैंड रिफॉर्म्स एक्ट में, और वो अमेंडमेंट के बाद तीन चार सेक्शन जोड़ा गया, seven seven A, seven B, seven C, उसमें बहुत सारा प्रावधान बनाया गया।
और उसके बाद तुरंत रूल्स भी बना दिया गया। और उसी के आधार पर अभी जो हमारे पास जो लैंड लॉ है, यही अप्लीकेबल है और इसी से कार्य करना है और इसी को समझना है। तो ये सारी घटना जब मैंने हाई कोर्ट में honourable mister justice BP Verma, जो अब सेवानिवृत्त हो चुके हैं उनके सामने रखा तो वो बहुत खुश हुए और उन्होंने कहा कि I salute this Bihar who is responsible for introducing first amendment in the constitution. जो कॉन्स्टिट्यूशन का अमेंडमेंट हुआ और सुप्रीम कोर्ट का जो केस है वो भी रिपोर्टेड है एआईआर में, तो उसमें लिखा हुआ है काम, आ, Maharaja Kameshwar Narayan Singh versus Union of India या स्टेट ऑफ बिहार, उसमें और जो संविधान की किताब है उसमें भी प्रथम जो संशोधन किया गया उसमें भी रेफरेंस में वो केस का जिक्र आया। तो ये सब जब उनको बताया गया बी पी वर्मा को तो बहुत खुश हुए। तो ये तो जस्ट जानकारी के लिए दिया, बहुतों को जानकारी नहीं है इस बात की, और वहाँ पर जितने लोग उपस्थित थे वो लोग हालांकि बहुत सीनियर लोग भी थे, लेकिन उधर उनका फोकस नहीं था या उस समय उनके प्रेजेंस ऑफ माइंड में नहीं था इसको, हालांकि वो लोग सभी जानकार थे, जरूर जानते होंगे, लेकिन हमने जो उसको पॉइंट आउट किया तो उसी से उन लोग का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। तब जज साहब ने कहा, ओ you are guided by the Bengal Tenancy Act. और चूंकि यूपी के थे तो यूपी का आज के तारीख में टेनेंसी लॉ बिहार से डिफरेंट है। वहां पर जो है रैयत सभी कोई नहीं होता है, रैयती राइट डिक्लेयर करना पड़ता है, इसको भूमिदारी राइट भी बोलते हैं। और यहाँ पर बाई वर्थ होता है, रैयत मर जाएगा तो रैयत का बेटा खुद रैयत हो जाएगा। ये बंगाल टेनेंसी एक्ट का प्रोविजन था जो अमेंड होके जब बिहार अलग हुआ तब बिहार टेनेंसी एक्ट कहलाता है। तो ओरिजिनली बंगाल टेनेंसी एक्ट का सारा प्रावधान इसमें बिहार टेनेंसी एक्ट है, उसको कोई चेंज नहीं किया गया। तो ये बताने के बाद उनका प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गया, फिर आगे सुनवाई हुई। तो इस बैकग्राउंड में अब यहाँ पर ये कहना है, प्रश्न नंबर जो दो है वो दूसरा प्रश्न का आंसर यही है कि जब जमींदारी गई तो बिहार लैंड रिफॉर्म्स एक्ट और रूल्स के मुताबिक ये मैंडेटरी कर दिया गया सभी जमींदार के लिए कि आपके पास कितना जमीन है, कितने रैयत हैं, प्रत्येक रैयत के पास कितनी जमीन है, किस नेचर की जमीन है और किस रैयत से कितना लगान आप लेते हैं, सारा का ब्यौरा दीजिए। और उसका फॉर्म बनाया गया, उसी फॉर्म में उनको ब्यौरा देना था। और ब्यौरा देने के लिए उनके ऊपर दबाव बनाने के लिए कि समय सीमा के अंदर नहीं, बहुत छोटे छोटे जमींदार दे दिए, बड़े जमींदार लोग नहीं दिए, इसलिए आप पाइएगा कि जमींदारी वेस्टिंग के 50 में वेस्टिंग का कानून बना, लेकिन 50 से लेके 55 56 तक वेस्टिंग क्रमशः होते रहा।
छोटे छोटे जमींदार का बहुत बाद तक के हुआ है। उसके लिए हर बार वेस्टिंग के लिए सरकार को गजट में नोटिफिकेशन जो पब्लिश करना पड़ता था कि जमींदार का एबॉलिश हो गया, वेस्ट कर गया, वो लैंड रिफॉर्म्स एक्ट के प्रावधान के हिसाब से नोटिफिकेशन निकलता था। तो जमींदार को मालूम हो जाता था, उससे नोटिफिकेशन से सर्टेन समय सीमा निर्धारित था कि इतना दिन के अंदर आपको रिटर्न देना है। तो उसी रिटर्न को बोलते हैं रिटर्न जमाबंदी, जिसको अंग्रेजी में वेस्टिंग रिटर्न भी कहते हैं। कई बार मैंने इस पर क्लास में बताया भी है लोगों को, खास करके जुडिशियल ऑफिसर्स को, लेकिन आज ये लेक्चर आम जनता के लिए ओपन है, तो आम जनता भी इसको समझे और सुने और इसको अपने प्रयोग में लावे, जहां पर जरूरत हो इस ज्ञान का उपयोग कर सकती है। और जो विधि व्यवसाय से जुड़े हुए अधिवक्तागण हैं उनको भी अपने मुवक्किल के हित में कार्य करने में सहूलियत प्राप्त होगी जब ऐसा मामला आएगा तो। तो जमींदार ने जो रिटर्न फाइल किया उसके लिए prescribed procedure land reforms act में है और उसका फॉर्मेट भी प्रेस्क्राइब्ड है। तो बहुत बार लोग ये पूछते हैं कि जमींदारी रिटर्न है वो पब्लिक डॉक्यूमेंट है कि प्राइवेट डॉक्यूमेंट है, इसलिए यहाँ पर यही भी आंसर कर देते हैं, जमींदार के द्वारा रिटर्न बनाया गया। तो जमींदार ने जो रिटर्न दिया तो हर जमींदार के पास स्टाफ होता था, तो दो तरह का स्टाफ होता था। जैसे आज जुडिशियल अफसर के पास एक बेंच क्लर्क होता है, एक ऑफिस क्लर्क होता है, तो इसे जमींदार के पास दो तरह का स्टाफ होता था, एक गोमस्ता होता था, एक पटवारी होता था। तो जो गोमस्ता होता था वो जस्ट लाइक ऑफिस क्लर्क होता था, वो जमींदार के ड्योढ़ी पर ही रहता था या कचहरी में रहता था। और पटवारी है जो कचहरी में भी रहता था और कलेक्शन में पब्लिक के पास भी जाता था। तो वो जस्ट लाइक हुआ जो आज के तारीख में कर्मचारी है जो ब्लॉक से अटैच्ड है, जिसको रेवेन्यू कर्मचारी कहा जाता है, <clears throat> तो वो अपने जमींदार, अपने स्टाफ गोमस्ता और पटवारी के द्वारा वो रिटर्न तैयार करवाते थे। तो इसलिए वो प्राइवेटली प्रिपेयर्ड डॉक्यूमेंट है और उस पर दस्तखत भी गुमस्ता पटवारी का होता था, या कोई ऑथराइज रहा जमींदार का कोई व्यक्ति पावर अटॉर्नी होल्डर उस जमाने में तो वो भी दे सकता था, या जमींदार खुद देता था। हर तरह का रिटर्न जमाबंदी मिलता है। तो वो डॉक्यूमेंट प्राइवेट डॉक्यूमेंट है, उसको प्रूफ करने के लिए जो प्राइवेट डॉक्यूमेंट को प्रूफ करने का प्रोविजन है वो अपनाना पड़ेगा, वो पब्लिक डॉक्यूमेंट नहीं। इसलिए जुडिशियल अफसर अधिवक्ता लोग इसको ध्यान से समझ लें। दूसरा बात है कि वो document under the provision of statute दिया गया है, but it is not a statutory function of any public officer और पब्लिक सर्वेंट। वो जुडिशियल फंक्शन नहीं है और ना स्टैट्यूटरी फंक्शन है और ना रेवेन्यू ऑफिसर्स का कोई फंक्शन है उसमें। तो ये क्या पर्पस था इसका? इसका पर्पस यही था कि जमींदार लोग कितना रेवेन्यू ले रहे थे उसी के हिसाब से उनको कंपनसेशन फिक्स किया जाएगा, उसकी अलग व्यवस्था की गई रूल्स।
तो बहुत से जमींदार लोगों ने चालाकी भी किया है, कुछ फेक लोगों का नाम दे दिया, उनके पास ज़्यादा लैंड था तो उसका जमींदारी जाने के समय में कुछ सेटलमेंट दिखा दिया, कुछ अपने फैमिली मेंबर के नाम से दिखा दिया। जो जमींदार में जितना लीगल अवेयरनेस था वो अपने प्रॉपर्टी को सेव करने के लिए, बचाने के लिए हर तरह का हथकंडा अपनाया। नॉर्थ बिहार में बहुत सारे जमींदारों का ऐसा भी जमीन देखा गया कि रिटर्न जमाबंदी में हाथी, घोड़ा, नौकर और खेत जोतने वाले, बटेदार और बहुत सारे फर्जी रैयत बना करके लोग दे दिए। कुछ छोटे जमींदार लोगों ने क्या किया है, रेंट बढ़ा करके दे दिया कि उससे हमको हायर कंपनसेशन मिलेगा। और कुछ जमींदारों ने टाइम पर रिटर्न नहीं दिया तो उन जमींदारों पर क्रिमिनल केस भी चला, पेनल प्रोविजन था, उनको सजा भी हुआ, जेल भी भेजने का प्रावधान था। तो ये सब प्रक्रिया हुई। यही एक डॉक्यूमेंट है, बेसिक डॉक्यूमेंट, और उसी लैंड रिफॉर्म्स एक्ट का क्रिएशन है, रूल्स का, कि हर जिला में ब्लॉक की स्थापना की गई, जिसको कि अंचल कहते हैं। पहले उसका नाम था ब्लॉक और एक ही अफसर होता था, वो ब्लॉक डेवलपमेंट अफसर कहलाता था, बीडीओ। उसी को रेवेन्यू और एडमिनिस्ट्रेटिव पावर दोनों था उस क्षेत्र में, जो उसका जो टेरिटोरियल लिमिट्स निर्धारित किया गया था by notification made by state government. बाद में फिर उसमें सुधार हुआ तो एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क बीडीओ को डेवलपमेंट वर्क दे दिया गया और जो रेवेन्यू का वर्क है वो सर्किल ऑफिसर को दिया गया, जिसका बाद में डिजिग्नेशन हो गया अंचल अधिकारी। और अभी भी लोग सर्किल ऑफिसर बोलते हैं। और ब्लॉक को अंचल कार्यालय कहा गया, जो आज पॉपुलरली सभी लोग जानते हैं, अंचल ऑफिस या अंचल कार्यालय। और उसका जो रेवेन्यू हेड है वो अंचल अधिकारी, अंचल अधिकारी के नीचे अंचल निरीक्षक और उसके नीचे कर्मचारी होता है। ये सभी लोग जानते हैं जो आज देख रहे हैं। तो ये पहला डॉक्यूमेंट था। हर जगह ब्लॉक में कंसर्न रिटर्न फाइल करना था कलेक्टर के यहाँ, तो उसमें बाद में व्यवस्था की गई कि अगर किसी छोटे जमींदार का उस अंचल के अंतर्गत ही जमींदारी है, एक ही अंचल में है, तो वो रिटर्न रेवेन्यू अफसर बना दिया गया इंचार्ज अंचल अधिकारी के यहाँ भी फाइल कर सकते हैं। और किसी का कई दो अंचल में है तो वो डीसीएलआर के यहाँ फाइल कर सकते हैं। किसी का दो डिस्ट्रिक्ट में है तो वो एडिशनल कलेक्टर या कलेक्टर के यहाँ फाइल कर सकते हैं, अलग अलग। तो वहां पर अलग पोस्ट क्रिएट गया किया गया कंपनसेशन क्लर्क का, और जो रिटर्न जमाबंदी फाइल होता था उसके लिए रजिस्टर खोला गया, उसको कंपनसेशन रजिस्टर माना गया। और रिटर्न जमाबंदी के आधार पर कंपनसेशन केस नंबर रजिस्टर हुआ ताकि आगे की प्रक्रिया चले। बाद में उसी प्रक्रिया के तहत जितने भी लैंडलॉर्ड थे उनको या तो कंपनसेशन के रूप में नगद राशि दी गई या उनको मनी ऑर्डर से भेजा जाता था पीरियोडिकली और बाद में बहुत सारे जमींदारों को लॉन्ग टर्म बॉन्ड इशू किया गया, जिसको कि जमींदारी बॉन्ड कहते हैं। और इस प्रकार से सरकार की ओर से जमींदारों की जमींदारी लेने के बाद भुगतान किया गया। उसी समय जब कर्मचारी की बहाली हो गई तो कर्मचारी और स्टाफ कुछ ब्लॉक के अमीन वगैरह जो भी थे, वो लोग स्पॉट पर जाते थे। उनके पास तो गवर्नमेंट के पास ऑफिशियली कोई डॉक्यूमेंट नहीं था। अंचल कार्यालय खुल गया, अंचल कार्यालय में लैंड रिकॉर्ड तो कुछ था नहीं। जो भी सर्वे रिकॉर्ड था, जो कैडेस्ट्रल सर्वे हुआ था उस समय तो उसका सर्वे रिकॉर्ड जितना होता था कलेक्टर के यहाँ रहता था। तो वो सर्वे रिकॉर्ड अलग अलग तरह का रिकॉर्ड होता था, जैसे जमींदारों का जो रिकॉर्ड होता था, रजिस्टर डी होता था, रजिस्टर ए होता था, register D combined with register A होता था। और रैयतों के लिए जो होता था वो रैती खतियान होता था, जिसको सर्वे रिकॉर्ड ऑफ़ राइट्स बोलते हैं, और उर्दू में खतियान बोलते हैं, कहीं कहीं उसको खतौनी भी बोलते हैं। तो वो सब कलेक्टर के यहाँ रहता था। तो वो खतियान <coughs> खतियान की कॉपी एक ब्लॉक में भी भेज दिया गया था। तो वो खतियान से और वो सब जो सर्वे का रिकॉर्ड था उससे और जमींदार जो रिटर्न दिया, इससे लोग ऑफिशियली मिलान करते थे और उसको वेरीफाई करने के लिए स्पॉट पर जाते थे। तो स्पॉट पर जाते थे तो स्पॉट पर वो फ़ील्ड में जाते थे, खेत में जा कर के कोई फार्मर वहाँ पर है, कोई व्यक्ति है, तो उसको पूछते थे किसकी ज़मीन है, कौन जोतता है, उसका नाम पता। अगर वो आदमी वहाँ अवेलेबल है तो उससे इंक्वायरी करते थे, पूछते थे। तो एक रजिस्टर रखते थे और उस रजिस्टर पर उसका एंट्री करते थे। इसी को बोलते हैं फ़ील्ड बुझारत। फ़ील्ड का माने खेत, खेत में जाके बुझना। तो ये बुझने का काम कर्मचारी, अमीन और उनके कुछ ब्लॉक के जो स्टाफ होते थे मिल के करते थे। इसका कोई स्टैट्यूटरी प्रोविज़न नहीं है, न लैंड रिफॉर्म्स एक्ट में है और न तो लैंड रिफॉर्म्स रूल्स में है, इसलिए ये स्टैट्यूटरी डॉक्यूमेंट नहीं है। और फ़ील्ड बुझारत जो कर्मचारी किया, बहुत सा कर्मचारी अपने पास रख लिया, अब बाद में उसका मिसयूज करके बता के इधर उधर कुछ आ, करके पैसा कमाया। कुछ कर्मचारी ने फ़ील्ड बुझारत रजिस्टर को वो अपने सुविधा के लिए रजिस्टर पर लिखा ताकि जो वेरिफिकेशन हो सके प्रॉपर जमींदार के रिटर्न का, और उसी लिए उसको फ़ील्ड बुझारत रजिस्टर नाम दिया गया। इस फ़ील्ड बुझारत रजिस्टर का कोई लीगल एंटिटी नहीं है, इसका कोई सर्टिफाइड कॉपी नहीं इशू हो सकता है, न ये रजिस्टर जो है पब्लिक डॉक्यूमेंट है। चूँकि कर्मचारी पब्लिक ऑफिसर है, but it was not done in official discharge of statutory function, under any statute. Therefore, it does not come within the ambit of section 74 of the Evidence Act. Evidence Act के धारा चौहत्तर, जो साक्ष्य अधिनियम है उसके धारा चौहत्तर में पब्लिक डॉक्यूमेंट का डिफिनेशन दिया हुआ है और किसको पब्लिक डॉक्यूमेंट कहते हैं उसके आधार पर ये पब्लिक डॉक्यूमेंट नहीं होता। इसलिए जो डीसीआर महोदय ने ये प्रश्न किया है उनके जानकारी के लिए और सबों के जानकारी के लिए इसका आंसर हम करते हैं कि फील्ड बुझारत की जो कार्रवाई की गई थी वह कार्रवाई से लगान निर्धारण नहीं हुआ था। वो फील्ड बुझारत की कार्रवाई एक तरह से वेस्टिंग रिटर्न में दिए गए विवरण के जांच और सत्यता की परख हेतु किया गया था, ताकि ये पता चल सके कि किसी जमींदार ने कोई भ्रमित रिटर्न जमाबंदी दिया है या अनुचित लाभ उठाने के लिए कुछ गलत एंट्री भी जमींदारी रिटर्न में किया है। इसको वेरीफाई करने के लिए, ताकि उसके हिसाब से आगे की कार्रवाई किया सके। और ये कार्रवाई 55 से लेकर साठ इकसठ तक चला या कहाँ चला ये कहना कठिन है, अलग-अलग जगहों में अलग-अलग ढंग से किया गया है और इसकी कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है। आज कोई व्यक्ति उस रजिस्टर के एंट्री के आधार पर कोई दावा नहीं कर सकता। <clears throat> इसीलिए ये जिला अंचल स्तर पर कहीं उपलब्ध नहीं है। इस कागज को उपलब्ध कराने का भार न तो रैयत पर है और न तो जमींदार पर है और न तो सरकार के ऊपर है। इसके लिए कोई भी व्यक्ति उत्तरदायी नहीं हो सकता और इसकी कोई आवश्यकता ही नहीं। इसलिए मैं सभी रेवेन्यू पदाधिकारी और सभी न्यायिक पदाधिकारी से ये चैनल के माध्यम से अनुरोध करना चाहता हूं कि आप फील्ड बुझारत के बारे में जो भ्रम है उसको भ्रम को निकाल दें। इस फील्ड बुझारत पंजी अगर कहीं अवेलेबल है तो उसका कोई लाभ कोई भी पक्ष नहीं उठा सकता है और उसके आधार पर आप कोई निर्णय नहीं ले सकते हैं। एंट्री सपोज कर लीजिए कि वो जमीन ए का है और फील्ड बुझारत में लिखा हुआ है बी का कब्जा, तो आप उसके आधार पर बी का कब्जा नहीं घोषित कर सकते अगर ऐसा विवाद आपके सामने आए, भूमि विवाद से किसी भी प्रकार का विवाद हो तो। तो इसलिए इससे भ्रमित नहीं होना चाहिए। दूसरा, पंजी दू क्या है और रिटर्न जमाबंदी का मतलब क्या है? तो रिटर्न का माने होता है लौटाना, तो किसको लौटाना? तो ऐसे आमतौर पर हम कहते हैं कि अगर हम किसी से कोई चीज़ लिया है तो उसको लौटाते हैं तो रिटर्न हुआ। तो यहाँ पर रिटर्न इस सेंस में है कि जमींदार के पास जमींदारी थी तो जमींदारी तो कानून से समाप्त कर दिया गया, लेकिन जब तक वो चार्ज नहीं दे, आज भी कोई ऑफिशियल ज्वाइन करता है छोटा पद से लेकर ऊँचे पद तक, तो एक चार्ज गिविंग होता है और चार्ज टेकिंग होता है। उसका बिहार सर्विस कोड में प्रावधान है, चार्ज लेने देने का फॉर्मेट भी बना हुआ है अलग अलग ढंग का <clears throat> अलग अलग विभाग में। तो जमींदार ने ऑफिशियली चार्ज दिया, ये चार्ज देने का डॉक्यूमेंट है, तो ये रिटर्न है, यानी कि हमारे पास जो जमींदारी का अधिकार था जमींदार के रूप में, वो अधिकार को हम वापस करते हैं। चूंकि उसको अधिकार अंग्रेजों ने दिया था जमींदार को, अब अंग्रेज तो छोड़ के भाग गया, तो अब यहाँ का शासक जो है राज्य सरकार हो गया, जो संविधान सम्मत सरकार है, जो आम जनता के द्वारा चुनी गई सरकार है। तो चूंकि ये लोकतंत्र है, जिसको लोकशाही भी बोलते हैं, तो जो भी अधिकार है वो लोकतंत्र में निहित है, यानी कि पब्लिक में निहित है, तो पब्लिक ही मालिक है, और पब्लिक मालिक है तो पब्लिक का रिप्रेजेंटेटिव स्टेट में एमएलए का जिसको कहते हैं विधायक, और सेंटर में पार्लियामेंट में जो जाते हैं पार्लियामेंट के मेंबर सांसद लोग, तो वो लोग पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव हैं, यानी कि पब्लिक के विश और डिजायर को वो रिप्रेजेंट करते हैं। तो हमारा रिप्रेजेंटेटिव फिर एक स्टेट हेड को चुनता है जो चीफ मिनिस्टर और यूनियन में प्राइम मिनिस्टर होता है। तो इस प्रकार से सरकार का गठन होता है, आप सभी जानते हैं। तो अब ये सरकार ही यहाँ का मालिक है, पूरे भारतवर्ष में यूनियन ऑफ इंडिया है, पूरे भारत राज्य में, पूरे भारतवर्ष में यूनियन ऑफ इंडिया का शासन चल रहा है। प्रदेश, हर प्रदेश में प्रदेश सरकार का शासन चल रहा है। तो अब जो ब्रिटिशर्स थे उसके जगह पर शासक हो गया प्रदेश सरकार और केंद्र सरकार। तो अब प्रदेश सरकार को वापस किया जमींदार ने, तो इसलिए वो रिटर्न हुआ। और जमा बंदी, जमा और बंद दो शब्द से बना है। जमा का मतलब होता है टोटल। तो जमींदार लोग जब लगान रैयत से लेते थे तो जमींदारी के समय उन लोग भी एक रिकॉर्ड मेंटेन करते थे, उनका बाजाबता ऑफिस होता था जिसको कचहरी बोलते थे। उन लोग जमींदारों को पावर था, मुकदमा भी सुनते थे, और वो सब आगे बताएंगे कि क्या पावर था उनके पास। तो कचहरी इसलिए भी कहा जाता था। तो रेवेन्यू मैटर भी सुनते थे, अदर एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर भी उनके यहाँ जाता था। तो रिटर्न तो समझ गया, जमाबंदी मतलब जो जमींदार के यहाँ लगान कलेक्शन का बही होता था। लगान का मतलब हुआ लैंड रेवेन्यू, जिसको हम लोग मालगुजारी भी उस समय बोला जाता था, आज उसको लैंड रेवेन्यू बोलते हैं और लगान भी बोलते हैं। तो उस समय लगान बही में लगान लिखा जाता था। तो जमींदार जो है हर रैयत का एक अलग पेज अलाउट कर देता था। और उस रैयत के पास कितना ज़मीन है, कितना लगान है, कितना नकदी है, कितना भौली है, उसी पर लिखा जाता था। वो उसका स्टाफ जो होता था, गोमस्ता सब मेंटेन करता था। तो उसी में लास्ट में टोटल कर दिया। तो टोटल करने के लिए लाइन देना, मैंने चार पाँच एंट्री है, उसके बाद लाइन देके नीचे में टोटल लिखा जाता है। तो वो माने एंट्री क्लोज हो गया। तो जमा कितना आया पैसा और क्लोज हो गया था, जमा और बंद, माने लास्ट टोटल जो हुआ वो एंट्री क्लोज करके टोटल नीचे लिखा गया, इसलिए उसको कहा गया जमा बंदी। जमा को टोटल करने का, टोटल को जमा करके जो आया एंट्री कितना लगान आता है, तो वो वहीं तक फाइनली कंक्लूड कर गया, इसलिए जमा और बंद मिला के ये प्रक्रिया को जमाबंदी बोलते हैं। तो पहले जमींदार लोग उस बही को लग्गित बही कहते थे और जो लगान देने वाले रैयत होते थे उनको लग्गितदार कहा जाता था, जिसका नाम जमींदार के लग्गित में जमा है। रैयत है लेकिन जमींदार लोग उनको लग्गितदार मानते थे क्योंकि उनका लग्गित में नाम दिया हुआ है। तो इससे वो रिकॉग्नाइज करते थे कि यही हमारा रेवेन्यू पेइंग रैयत है, यही रैयत है जो हमको रेवेन्यू देता है। तो लग्गितदार हुआ और वो बही का नाम था लग्गित बही, या सीधे लग्गित भी कहते थे। तो बाद में उसको जमाबंदी भी कहने लगे लोग, जमाबंदी बही भी कहने लगे, लेकिन जमींदारी उन्मूलन के बाद ये ज़्यादा प्रचलित हुआ जमाबंदी बही। क्यों जमाबंदी बही हुआ कि वही लगान जो था, लगान वाले रजिस्टर में लिखा हुआ, वही लगान रिटर्न जमाबंदी में जमींदार ने दिया। तो यहाँ पर दोनों का हुआ जमा और बंद। टोटल रैयत का नाम उसको भी क्लोज कर दिया कि इतने रैयत है मेरे जी में, एक सौ रैयत है। टोटल लैंड हर रैयत का दे के लास्ट में कर दिया कि टोटल 500 एकड़ रैती जमीन है मेरे पास, बकास लैंड 100 एकड़ है, अन्य जमीन इतना एकड़ है, तो उसका भी क्लोज कर दिया। तो लैंड का भी जमा हो गया, रैयत का भी जमा हो गया और बंद हो गया, और हर रैयत का लगान को लास्ट में जोड़ दिया कि इतना लगान आता है, तो वो जमा बंद हो गया। तो इसीलिए रिटर्न और दोनों जमा और बंदी मिला करके संपूर्ण डॉक्यूमेंट का नाम हो गया रिटर्न जमाबंदी। वही रिटर्न जमाबंदी बेसिस बना सरकार के यहाँ, वो जिसको पंजी दो कहते हैं, रजिस्टर टू। अब रजिस्टर टू कहाँ से आया था? लैंड रिफॉर्म्स एक्ट के बाद जो रूल्स बना 1953 में, उस रूल्स में कई तरह का फॉर्म है। उसी फॉर्म में ब्लॉक स्तर पर जो रेवेन्यू पदाधिकारी होंगे वो कैसे मेंटेन करेंगे उसके लिए वो फॉर्मेट बनाया गया और उसमें कॉलम को भरना था। तो जमींदारी रिटर्न के आधार पर और जहां फील्ड बुझारत हुआ, वो फील्ड बुझारत से उसके कंफर्मेशन के बाद वो एरिया और रैयत का नाम एक पेज पर अलाउड कर दिया गया। वो एक रजिस्टर के फॉर्म है, तो उसी पेज को जमाबंदी नंबर भी बोलते हैं, रजिस्टर टू भी बोलते हैं। तो हर रैयत का रजिस्टर टू में एक एक पेज अलाउटेड है और वो मान लीजिए दस साल के बाद वो रजिस्टर भर गया तो दूसरा पेज फिर अलाउट किया जाएगा दूसरे रजिस्टर में, तो वो नंबर कंटिन्यू कर सकता है। या बाद में अगर चेंज होता है किसी कारण से तो उसमें लिखा जाएगा कि carried over to register number इतना और उसमें लिखा रहेगा कैरिड फ्रॉम रजिस्टर नंबर इतना, अर्लियर जमाबंदी नंबर इतना, इस तरह का एंट्री है। और नहीं तो सेम नंबर चलते रहेगा अनलेस there is बाद में डिवीजन हुआ, सेल हुआ, ट्रांसफर हुआ, कुछ भी हुआ, तो वो सब आगे फिर डिटेल में बताया जाएगा। अभी इंट्रोडक्टरी लेक्चर में इतना ही काफ़ी है। इसके बाद इनका और भी कई इंपॉर्टेंट प्रश्न है, लेकिन प्रश्न नंबर एक सबसे लास्ट में आंसर करेंगे। प्रश्न नंबर दो ये था फील्ड बुझारत के बारे में, हम समझते हैं कि इतना सफिशियंट है आप लोगों के लिए। फिर नेक्स्ट लेक्चर में आगे आपको अन्य प्रश्न के बारे में और रिलेटेड प्रोविजंस के बारे में बताएंगे। सभी व्यूअर को एक बार पुनः हम स्मारित करते हैं कि आप ये Lecture Series को लगातार सुने और इसको सुन करके अपने उपयोग में लावें और इसका लाभ उठावें। जय हिंद।